नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel electrical Bhandari में। तो government polytechnic entrance twenty twenty physics class ninth है आज आपका, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं आपका measurement vector quantities. ठीक है, अब सबसे पहले हम देखते हैं आपका measurement. Measurement क्या होता है, ठीक है। तो measurement देखिए, मापन किसी भी राशि को व्यक्त करने के लिए निम्न दो बातों का हमें ज्ञान आवश्यक होना चाहिए। ठीक है, उसमें से एक होता है आपका हमें यूनिट के बारे में पता होना चाहिए, दूसरा उसका न्यूमेरिकल वैल्यू यानी कि आंकिक मान। अब यूनिट क्या होती है, इससे भौतिक राशि को मापते हैं। ठीक है, आंकिक मान, इससे भौतिक राशि का आपका परिमाण को प्रदर्शित करते हैं या डिनोट किया जाता है। ठीक है, जैसे कि किसी वस्तु पर यानी कि वस्तु का द्रव्यमान पचास ग्राम है, तो यह क्या बताता है आपका कि पचास उस भौतिक राशि का परिमाण है एवं ग्राम उस राशि का मात्रक, यानी कि ग्राम क्या है, उस राशि की यूनिट है। ठीक है, अगर हम थर्टी न्यूटन लिखें तो हमें क्या पता चल रहा है इससे, थर्टी न्यूटन हम लिखा है कहीं पे, इससे क्या पता चलता है आपका थर्टी तो इसका क्या है, परिमाण है। ठीक है, न्यूटन इसकी क्या है, यूनिट है, यानी कि राशि है, यानी कि ये न्यूटन किसकी राशि होती है आपकी, यूनिट होती है फोर्स की। ठीक है, तो इससे पता चल रहा है कि हमारा थर्टी न्यूटन क्या है, यहाँ पे फोर्स लिखा हुआ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अब होता है आपका फंडामेंटल क्वांटिटीज़ और ड्राइव्ड क्वांटिटीज़ होती हैं। ठीक है, फंडामेंटल तो बेसिक्स क्वांटिटी या यूनिट्स होती हैं, जैसे कि मूल राशियाँ वे राशियाँ होती हैं जिन्हें परस्पर संबंधित नहीं किया जा सकता है। ठीक है, और ये स्वतंत्र राशि होती है, जैसे कि लंबाई, द्रव्यमान, आपका समय हो गया और टेम्परेचर। जो ड्राइव्ड राशियाँ होती हैं वे राशियाँ होती हैं जिन्हें एक दूसरे से संबंधित किया जा सकता है। ठीक है, देखिए फंडामेंटल जो क्वांटिटीज़ होती हैं वो तो जैसे आपका लंबाई हो गया, ठीक है, समय हो गया, ताप हो गया, और जो जो ड्राइव्ड होती हैं राशियाँ वो क्या होता है आपका, जैसे कि हमने यहाँ एरिया लिखा हुआ है तो एरिया लंबाई इंटू चौड़ाई, ठीक है, और वॉल्यूम लिखा हुआ है हमने, आयतन का फॉर्मूला लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। वेग क्या हो गया आपका, विस्थापन अपॉन समय, तो ये क्या हो गया आपकी संबंधित राशि। ठीक है, तो ये ड्राइव्ड क्वांटिटीज हो गई। अब नेक्स्ट चलते हैं हम, देखिए आपका जैसे कि हमने यहाँ वेग देखा था आपका, वेलोसिटी क्या होती है आपकी, वेग आपका होता था आपका, ठीक है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। ठीक है, अब डिस्टेंस को हम किस में नापेंगे आपका, ये हम मीटर में ही डिनोट करेंगे। ठीक है, मीटर में नापेंगे, और टाइम को हम किस में लेते हैं आपका, सेकंड में। ठीक है, तो इससे हमारी क्या ड्राइव्ड हुई, एक यूनिट ड्राइव हुई वेलोसिटी की, जो हम कहेंगे कि मीटर पर सेकंड, ये क्या हो गई आपकी वेलोसिटी की यूनिट हो गई। ठीक है, तो ऐसे ड्राइव करते हैं हम यूनिट।
अब डिफरेंट सिस्टम होते हैं आपके, देखिए विभिन्न पद्धतियाँ, विभिन्न मात्राओं को अलग अलग पद्धति में अलग अलग नाम से हम अलग अलग नाम इनके भिन्न होते हैं, ठीक है। जैसे एक आपका M K S, C G S, F P S और एस आई, तो इनके नाम से ही पता चल जाता है हमें इस पद्धति में यूनिट को किससे डिनोट करते हैं। देखिए अगर हम mks पद्धति का कहीं यूज़ करते हैं तो इस पद्धति में हम देखिए मास को हम मीटर में, ठीक है, सॉरी मीटर, एम से मीटर, के से किलोग्राम और एस से क्या आप, होता आपका सेकंड यूनिट का प्रदर्शित करते हैं। अगर सी जी एस प्रणाली की बात करेंगे यानी कि सिस्टम की बात करेंगे सी जी एस की, इस पद्धति में क्या होता है आपका, देखिए सी से सेंटीमीटर, जी से ग्राम, एस से सेकंड का यूज़ करते हैं, ठीक है, इनके यूनिट इससे डिनोट करते हैं। अगर हम एफ पी एस में बात करें, एफ पी एस में आपको किसी की यूनिट अगर बतानी है तो हम यहाँ फुट, पाउंड और सेकंड, एफ से फुट, पी से पाउंड और एस से सेकंड, तो ये पता होगा आपको, ठीक है। तो फुट, पाउंड और आपका सेकंड, सेकंड तो सब में सेकंड ही होता है, ठीक है, टाइम का तो सब यूनिट सेकंड ही लिया गया है। और एक होता है आपका एस आई पद्धति यानी कि एस I system. इस पद्धति में आपको देखिए metre, kilogram, second, ampere, kelvin, candela तथा मोल मात्रक से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो ये आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट है एस आई पद्धति, ज़्यादातर यही फॉलो करते हैं हम, एस I system का यूज़ करते हैं हम, किलो जिसमें आपका देखिए लेंथ को मीटर में और वेट को हमने किलोबार, टाइम को सेकंड में और करंट को हमने एम्पियर और टेम्परेचर को केल्विन, ज्योति तीव्रता को कैंडिला में, ठीक है, और मोल एलिमेंट्स, ये एलिमेंट्स को नापता है, ठीक है, मोल। अब चलते हैं हम आपका vector analysis and projectile motion यानी कि vector विश्लेषण एवं प्रक्षेप्य गति, ठीक है। अब एक होता है इसमें आपका टू डायमेंशन मोशन। आपने दीवार पे छिपकली को चलते हुए देखा होगा, तो ये इसका एग्जाम्पल है। इसमें लिखा है यदि एक कण की दो विमाएँ विमाओं पर निर्भर करती है, यानी कि एक कण की जो स्पीड है या गति है वो दो विमाओं पर निर्भर करती है, तो यह गति क्या होती है आपकी, टू डायमेंशन मोशन कहते हैं इसे हम, ठीक है। उदाहरण के लिए देखिए दीवार पर रेंगती हुई छिपकली या ज़मीन पर रेंगता हुआ सांप, कुछ भी कह सकते हैं हम इन दोनों में से, ठीक है। तो ये आपको, ये क्या हो गया आपका टू डायमेंशन मोशन, ये आपको ध्यान रखना है। अब आया आपका स्केलर एंड vector क्वांटिटीज़, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, इसमें से एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है अदिश और सदिश राशियों में से, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अब देखिए अदिश राशि क्या होती है, इसमें आपका दिया हुआ है।
अब भौतिक राशियों दो प्रकार की होती हैं, ठीक है। जो भौतिक राशियाँ होती हैं वो आपकी दो प्रकार की होती है। एक अदिश राशियाँ, वे राशियाँ होती हैं जिनमें केवल हमें परिमाण, ये देखिए नाम से पता चल रहा है, हमें केवल उसमें परिमाण अदिश यानी कि दिशाहीन होती है। अदिश मतलब दिशा की ज़रूरत नहीं होती, केवल परिमाण की ज़रूरत होती है। वो क्या होती है आपकी अदिश राशि होती है, ठीक है। जैसे द्रव्यमान, दूरी, चाल, समय, आयतन, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और दूसरा चलते हैं हम आपका vector क्वांटिटीज, ठीक है, यानी कि सदिश राशि। अब इसमें कह रहा है आपका वे राशियां जिनके परिमाण के साथ साथ आपको दिशा यानी कि डायरेक्शन की भी नीड होती है, वो सदिश राशि या vector राशियां कहलाती हैं, ठीक। जैसे आपका विस्थापन आपका हो गया, ठीक है, दो बिंदुओं के बीच का डिस्प्लेसमेंट। और दूसरा आपका त्वरण हो गया, वेग हो गया, फोर्स, भार हो गया, संवेग हो गया, वैद्युत चुंबकीय क्षेत्र हो गया आपका, magnetic_feild और करंट डेंसिटी, ठीक है। ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें से पूछ लिया जाता है कि आपका vector quantity बताइए या scaler quantity बताइए, या इनमें से कौन से स्टेटर scaler quantity है, vector quantity है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे आपका, इसमें देखिए लिखा है आपका वेक्टर्स, वेरियस वेक्टर्स, ठीक है, विभिन्न vector राशियाँ। अब किसी भी सदिश राशि को एक तीर से हम डिनोट करते हैं। देखिए vector को कैसे डिनोट करते हैं हम, इस इस तरीके से डिनोट करते हैं, ठीक है, तीर द्वारा व्यक्त करते हैं। इस इसी बाण को हम क्या कहते हैं आपका vector कहते हैं। एक होता है आपका इक्वल vector. तो इक्वल vector क्या होता है आपका, देखिए वे समानांतर यानी कि पैरेलल vector जिनकी दिशाएं परिमाण बराबर होते हैं, ठीक है, जिनकी डायरेक्शन सेम एंड उनका मैग्नीट्यूड भी क्या होगा आपका सेम होगा, तो वो समान vector होती हैं, ठीक है। एक आपका होता है अपोजिट vector. अब अपोजिट vector क्या होता है आपका, देखिए वे पैरेलल vector जिनके परिमाण तो बराबर होते हैं, मैग्नीट्यूड तो इक्वल होता है, लेकिन जो डायरेक्शन होती है वो अपोजिट साइड होती है, ठीक है, तो वो आपका अपोजिट vector कहलाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लीजिए। और थर्ड होता है आपका ज़ीरो vector. वे vector जिनका परिमाण ज़ीरो आता है वो ज़ीरो vector कहलाते हैं, ये भी याद रखना है आपको। और नेक्स्ट होता है आपका, देखिए फोर्थ होता है आपका एकांक vector, ठीक है। अब यूनिट vector क्या होता है आपका, वे vector जिनके परिमाण एकांक हो, ठीक है, यानी कि यूनिट हो, तो उसे हम यूनिट vector कहते हैं। यदि कोई vector ए vector हो तो उसका एकांक vector कैसे निकालते हैं हम, एकांक vector को ही हम ए कैप्स कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका देखिए vector ए का जो परिमाण और इसका मैग्नीट्यूड, नीचे इसका परिमाण, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, पहले vector लिख लेंगे फिर vector का परिमाण अपॉन, तो ये आपका ए कैप्स यानी कि आपका आ जाएगा एकांक vector, इसे कहते हैं हम यूनिट vector, ठीक है। ये आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे आपका। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका सार्थक अंक। अब कभी कभी पेपर में ये भी पूछा जाता है आपका सार्थक अंक बताइए, ठीक है। तो हम आज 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 आपको बताएंगे सार्थक अंक निकालना, ठीक है। अगर आपका कहीं लिखा हो, देखिए जैसे कि ये लिखा हो आपका पॉइंट टू ज़ीरो वन, अब इस ये जो डिजिट लिखी है इसमें हमें अगर सार्थक अंक बताना है तो आपका इसमें सार्थक अंक क्या होगा, हमें पॉइंट के बाद आपकी डिजिट गिननी है, ठीक है, एक दो तीन, तो इसमें सार्थक अंक होगा आपका थ्री, ठीक है। और नेक्स्ट अगर कहीं लिखा हो देखिए आपका पॉइंट ज़ीरो फोर टू लिखा हो, अगर इसमें पूछा हो आपका सार्थक अंक बताइए, तो इसमें भी कैसे निकालेंगे हम, देखिए पॉइंट जो होगा हम डिजिट के पास ले आते हैं पॉइंट, ज़ीरो को छोड़ के। अगर ज़ीरो से पहले वन होता तो फिर वन से आगे पॉइंट लगाते हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए इसमें यहाँ ज़ीरो है तो हम इसे क्या लिख लेंगे सॉल्व करके, इसे हम पॉइंट ज़ीरो हम आगे लेंगे फोर टू, तो इसमें आपका सार्थक अंक क्या हो जाएगा, देखिए दो अंक बचे, एक दो, दो अंकों से पहले क्या है आपका पॉइंट है, तो इसमें सार्थक अंक की संख्या हो जाएगी आपकी टू, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम आपका, देखिए अगर कहीं लिखा हो आपका point five zero six zero और ये पॉइंट सॉरी पॉइंट नहीं, इससे पहले क्या हो zero point zero five zero six zero, अगर इसमें आपका सार्थक अंक पूछें तो आपको कैसे निकालना है, देखिए तो जहाँ जीरो है इससे पीछे ले आना आपको पॉइंट, ठीक है। तो दशमलव अंक पीछे ले आएंगे। अगर इससे पहले वन लिखा होता तो वहीं से गिन लेते हैं, लेकिन जीरो को हटा लेते हैं, ठीक है, और इसके बाद की डिजिट हम गिनेंगे। अब इसके बाद देखिए फाइव के जीरो फाइव के बाद जीरो है तो इसे भी हमें गिनना पड़ेगा, ठीक है। सिक्स के बाद जीरो है तो इसे भी गिनना पड़ेगा, क्योंकि जीरो से पहले क्या है आपकी डिजिट है, बस ये ध्यान रखना आपका। अगर जीरो से पहले डिजिट है तो पॉइंट वहीं पर रोक लेंगे, ठीक है। अगर डी जीरो से पहले कोई डिजिट नहीं है तो डिजिट पे ही रोकना है आपका दशमलव अंक यानी कि पॉइंट। अब इनमें गिन लेंगे हम, देखिए एक दो तीन चार, तो इसमें क्या हो जाएगी सार्थक अंकों की संख्या हो जाएगी आपकी फोर, ठीक। अगर आपका लिखा होता देखिए सेवन पॉइंट, मैं एक मिनट इसे साफ़ कर लेता हूँ, ये पूरा साफ़ हो गया। अब देखिए अगर कहीं लिखा होता आपका, यहाँ अगर लिखा होता seven point two into ten की पावर फोर, ठीक है, तो इसमें सार्थक अंक बताने हैं। तो देखिए पॉइंट को कहाँ ले आना है, सेवन से पहले ले आना है, तो हम इसे ये भी लिख सकते हैं पॉइंट सेवन टू टेन की पावर आपका थ्री हो जाता, ठीक है, पॉइंट इधर कर लेते थे, सॉरी फोर फाइव हो जाता, ठीक है। तो अब इसमें सार्थक अंक कितने होंगे, वन और टू, पावर को नहीं गिनना है, ठीक है, आपका खाली पॉइंट को डिजिट को गिनना है। तो ये इसमें सार्थक अंक की संख्या हो जाती है आपकी दो, ठीक है। आ, तो I hope आपका समझ में आया होगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye guys.